जय मसीह की। मैं आपका इस कार्यक्रम में आदर्श परिवार में स्वागत करता हूँ। इस कार्यक्रम में हम आदर्श परिवार कैसे खड़ा किया जा सकता है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। हमारे पिछले एपिसोड में हमने देखा कि किस तरह से हमें हमारे बच्चों के बारे में सही तरीके से सोचना जरूरी है कि हमारे बच्चे हमारे नहीं, वो परमेश्वर ने हमें दिया हुआ एक उपहार है, एक विरासत है। तो वो समझ के हमें उनको आगे लेके जाना चाहिए, उनको केयर करना चाहिए। और वो करने के लिए आपको मालूम है और मुझे भी मालूम है, हमारी ताकत जो है वो काफ़ी नहीं है। तो उसमें हमें परमेश्वर की ज़रूरत है, उसके साथ भागीदारी में आगे चलने की बहुत ज़रूरत है। वो भागीदारी परमेश्वर के साथ बच्चों के परवरिश करने में वो भागीदारी कैसे रहती है, किस तरह से मैंने भागीदारी करना चाहिए और किस तरह से उसमें आगे बढ़ना चाहिए, ये आज के कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे। और चर्चा करने के लिए हमारे साथ फिर से सिस्टर रोजी विलियम्स है। सिस्टर, आपका स्वागत करता हूं मैं।
धन्यवाद पास्टर जी।
बहुत धन्यवाद सिस्टर, आप हमारे साथ आए इस कार्यक्रम में और इतनी सारी बातें आप हमें बता रहे हैं। तो आइए सिस्टर, ये आज का जो टॉपिक है उसके साथ हम शुरुआत करेंगे कि मेरे बच्चों के परवरिश करने के लिए मैं परमेश्वर के साथ किस तरह से भागीदारी कर सकता हूं।
हाँ पास्टर, आ, भागीदारी के पहले, उस बात चर्चे में उतरने के पहले हमको ये पहले देखना होगा। एक घटना याद आती है और ये घटना ऐसी थी कि मेरी मेरी सहेली और उसके परिवार, उसकी जो परिवार थी वो गांव जा रहे थे। उन्होंने टिकट बुक कर लिया, सब कुछ कर लिया और वो गए स्टेशन। लेकिन ऐसा हुआ कि वो गलत स्टेशन पे गए और चूँकि वो लोग लेट थे, you know काफ़ी लेट हो गए थे, उनको ठहरने का टाइम नहीं था। सो जैसे ही वो स्टेशन पर you know station पर खड़े रहे, उतरे कि नहीं, गाड़ी आ गई। और वो झट से ये भी नहीं सोचा कि ये गाड़ी कौन सी गाड़ी है, कहाँ जा रही है, कुछ भी नहीं। गाड़ी जो है टाइम पे स्टेशन पर आ गया, बस हम चढ़े और गाड़ी निकल गई, छूट गई। ये जो आ, टिकट थी वो बै, सिर्फ बैठने के लिए था, तो उन्होंने यहाँ वहाँ देखा कोई, कोई जगह होगा, खाली होगा कि नहीं, वो बैठ गए और गाड़ी चली गई। हाँ, आखिर में उनको पता चला कि हाँ, हाँ, शुरुआत अगर गलत होता है तो अंत भी गलत हो सकता है ना, अंत भी तो गलत हो सकता है।
गलत जगह पे आ गए। जी,
यही तो हमने देखा है बहुत बार ईश्वर के साथ जब नहीं, जब हम, हम अपने परिवारों को, परिवारों की देखभाल करते हैं, अपने बच्चों की देखभाल करते हैं, ये सब कर, करते समय हमारी शुरुआत ही गलत होती है, हमारी सोच ही गलत होती है, जिसके वजह से आखिर में 10-15 साल के बाद में हम ऐसे बैठे रहते हैं कि हमने कहाँ गलत किया, क्या हुआ, मैंने कहाँ गलत किया, पसीना पसीना बहा बहा के इन बच्चों को हमने बड़ा किया, मैंने कहाँ गलत किया।
लेकिन वो गलत जगह पे पहुँच गए।
इतना रोना धोना शुरू हो जाता है, ऐसा लगता है कि भाग जाए घर से। गलती कहाँ हुई है, बीच में नहीं हुई है, शुरुआत में हुई थी।
बहुत ही सही बात कही सिस्टर, अगर शुरुआत ठीक है तो, अम, हम अंत भी ठीक ही होगा।
होगा,
अगर आप गलत गाड़ी में बैठ गए, गलत ट्रेन में बैठ गए, तो आपका डेस्टिनेशन भी गलत ही होगा, सही जगह पे आप नहीं पहुँच सकेंगे।
हाँ,
परमेश्वर भी वही कोशिश करता है कि हमारी शुरुआत ठीक हो जाए। और शिमशोन के बारे में मुझे याद आ रहा है कि शासकों का ग्रंथ तेरहवें अध्याय में हम उसके बारे में, अ, पढ़ते हैं, दो से पांच वचनों तक। सोराह नगर में रहने वाला एक मनुष्य था, वह दान कुल का था, उसका नाम मनोह था, उसकी पत्नी बांझ थी, उसको संतान उत्पन्न नहीं हुई थी। एक दिन प्रभु के दूत ने उसकी पत्नी को दर्शन दिया। दूत ने उससे कहा, देख तू बांझ है और तुझे संतान उत्पन्न नहीं हुई है, किंतु अब तू गर्भवती होगी और एक पुत्र को जन्म देगी। यानी कि अभी शुरुआत होने वाली है, इसीलिए अब तू सावधान हो, अंगूर का रस तथा शराब मत पीना, अशुद्ध खाद्य वस्तु मत खाना। देख तू गर्भवती होगी और एक पुत्र को जन्म देगी, उसके सिर पर उस तरह नहीं फेरना, क्योंकि बालक जन्म से ही परमेश्वर को समर्पित नाजरी होगा। वह इजरायलियों को पलिश्ती जाति के हाथ से मुक्त करना आरंभ करेगा।
आरंभ करेगा। हाँ,
यानी कि उसकी जो सेवा है, उसका जो काम है, उसकी शुरुआत होने के पहले परमेश्वर उनके, उसके जो माता-पिता है उनसे बात करके ये पक्का कर लेता है कि उसके जो जीवन की शुरुआत है वो सही हो जाए, ताकि उसके काम की शुरुआत भी सही हो जाए उसके बाद, है ना सिस्टर?
सही बात है। जब मेरे बेटे का जन्म होना था उस समय मैंने घर वर सब कुछ एकदम तैयार कर दिया, सैनिटाइज कर दिया एकदम से, ये सफाई वो सफाई, ये रूम वो रूम, सब कुछ ठीक स, जितना हो सके सब कपड़े वपड़े सब नए खरीदे और तैयार रही थी। हाँ, सभी माएँ, सब माँ बाप जो हैं बच्चे के आने के पहले सब कुछ तैयार करते हैं, क्योंकि अच्छा न्यूज़ है, ये गुड न्यूज़ है कि बच्चा आने वाला है घर पे। हाँ, लेकिन ये तो हो गया शारीरिक तौर से हम हम रेडी हो जाते हैं, हम तैयार हो जाते हैं बच्चे के आगमन के लिए। लेकिन हम यहाँ पर जो हम देखते हैं, यहाँ पर प्रभु जो हैं जब मनोआ की पत्नी को आ, मिलने आते हैं, हाँ, शमशोन का के माँ से कहते हैं कि तुम ये नहीं खाना वो नहीं खाना, जिसका मतलब है कि प्रभु माँ बाप को भी तैयार करते हैं।
के पास आ गए जी, तैयार करता है, करेक्ट,
हाँ, स्पिरिचुअली, आत्मीय तौर से हमको भी तैयार होना है ताकि हम हमारे बच्चों को भी आत्मीय तौर से हम उन्हें पहले माँ बाप को तैयार होना चाहिए।
तैयार कर सके,
हाँ, हम वैसे तो फिजिकली जो मटेरियली है घर वर सब तो साफ करते हैं, लेकिन कभी हम ज़्यादातर हम ये नहीं सोचते हैं कि कि आत्मीय तौर से हमको रेडी होना।
सब तैयार, किस तरह से तैयार होना चाहिए।
हाँ, क्योंकि आखिर में हमारे घर में कौन आ रहा है? हमारे बच्चे नहीं आ रहे हैं, प्रभु के लिए हम जन्म दे रहे हैं बच्चे को।
जी जी, लेकिन वो बच्चे तो है ईश्वर के।
हाँ बिल्कुल, ईश्वर के बच्चों को हम जन्म दे रहे हैं। हाँ, तो ऐसे में हमको हमको ये सोचना ही चाहिए, हमको और कोई चांस नहीं है, हमें ये सोचना है कि ऐसे ईश्वरीय बच्चों को हमारे घर में अगर रखना होगा, हमारे घरों में अगर हमको पालना पोसना है, तो हम तैयार हों पहले, पहले हम तैयार हों।
ये बहुत महत्वपूर्ण बात है मेरे दोस्तों, हमें हमारे बच्चों की परवरिश शुरू करने के पहले हमें खुद को तैयार कर लेना चाहिए आत्मिक रीति से, ताकि हम हमारे बच्चों को सही तरीके से तैयार कर सके। अगर हम ही तैयार नहीं हैं तो बच्चे कैसे तैयार होंगे?
बिल्कुल,
तो उस तैयारी के बारे में ही बात करेंगे सिस्टर।
हाँ। और वो ही नहीं, you know, हम तैयार इसलिए हो रहे हैं, वो उस बच्चे के आने के पहले तैयारी इसलिए हो रही है ताकि हम उस उस नएपन में, हाँ, उस नएपन में हम we become habituated to it.
जी,
और जब हमारे बच्चे भी आते हैं तो उनको भी एक ये जो नया नया माहौल जो है, हाँ, एक आदत जैसी हो जाती है उनको।
सही माहौल की आदत कराना है।
हाँ, आदत करानी है पहले, उस आदत को हमको करानी होगी।
जी।
हाँ, हमारी आदतें होनी चाहिए वो। आत्मीय तौर से हमें आदत ल-, लगानी होगी कि हम, हम, अ, प्रभु के सामने, हम प्रभु के सामने उस तरह से, उस रीत से हम जिएं, हाँ, कि वो खुश रहे।
जी।
और तब जब हमारे बच्चे आ जाते हैं हमारे घर में, तब हमारे जो, जो हम जो परवरिश करते हैं बच्चों की, उसी आत्मीय तौर से हम उन्हें पा-, पालते हैं।
मेरे भाई और बहनों, हम बात कर रहे हैं तैयार होने की, हमारे घर को तैयार करने की, ताकि हमारे बच्चे सही तरीके से तैयार हो सके। तो किस तरह से हमें तैयारी करनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। कहीं भी मत जाइए, हमारे साथ ही लगे रहिए।
फिर से आपका ब्रेक के बाद स्वागत करता हूं मेरे दोस्तों। हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से माहौल को और खुद को भी बच्चों के परवरिश के लिए तैयार किया जाए। एक बात आप समझ लीजिए मेरे दोस्तों, हर एक बच्चा जो पैदा होता है वो अलग होता है, उसके गुण अलग होते हैं, उसके वीकनेसेस अलग होते हैं, उसके जो, अ, लुक्स रहते हैं, उसकी जो ऊंचाई रहती है, वो सब अलग-अलग रहते हैं, क्योंकि हर एक बच्चे के बारे में परमेश्वर की योजना अलग-अलग है। वो योजना के अनुसार ही हमें बच्चों को तैयार करना चाहिए। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात हम सीख रहे हैं कि बच्चे हमारे नहीं परमेश्वर के हैं। परमेश्वर ने उन्हें उसके योजना के लिए भेजा है, तो वो समझ के ही हमें तैयारी करनी चाहिए। सिस्टर,
हाँ, आ, आपने एक अच्छी बात कही थी कि उनकी योजना के अनुसार हम, हमें उनको परवरिश करना पड़ेगा और उस योजना के लिए, उस योजना के लिए प्रभु उनको ऐसा तैयार करते हैं, ऐसा सृष्टि करते हैं, उनको ऐसे बनाते हैं ताकि जिस काम के लिए प्रभु उनको भेज रहे हैं उसके लिए उनमें ऑलरेडी, उनमें ऑलरेडी वो जो, जो क्रियाएं होनी चाहिए वो सब रह, वो तैयार रहती हैं।
जो गुण रहने चाहिए वो सब उनमें रख के परमेश्वर उन्हें भेजता है।
बिल्कुल, हाँ। इसीलिए कभी-कभी क्या होता है कि पास्टर जी माँ बाप आ जाते हैं मेरे पास और कहते हैं कि पता नहीं तीन-तीन बच्चे रह-, रहकर अगर दो होते तो बस काफ़ी होता। और कभी-कभी तो ऐसे भी माँ बाप आते हैं जिनके पास चार बच्चे होते हैं या पांच बच्चे हो जाते हैं, हाँ, और वो आ जाते हैं ऐसे सर पकड़ कर, क्या करूँ मैं, क्या करूँ मैं,
<laughs> हम्म।
You know, और ऐसा लगता है और बच्चे को इतना बुरा लगता है, ये सब वो लोग बच्चे के सामने कहते हैं, वो लोग बच्चे के सामने कहते हैं कि ये you know क्या करूं, मुझसे नहीं होता है।
जी।
और बच्चा यही देख, देखता देखता सोचता है कि क्या मैं एक, एक भार बन गया हूँ मम्मी के ऊपर, एक भार जैसा बन गया हूँ। लेकिन बात यह है कि प्रभु, प्रभु जब हमें पांच बच्चे देते हैं या चार बच्चे देते हैं या एक बच्चा देता है, जो कुछ भी देता है, कैसे भी देता है, क्या सोच कर देते हैं कि ये बच्चे क्या हैं। और पवित्र शास्त्र में ये लिखा है कि हर एक बच्चा, हर एक बच्चा जब प्रभु के यहाँ से आता है तो वो एक आशीष बनकर आता है,
आमेन, आमेन, आमेन।
वो एक आशीष है।
हर एक बच्चा, अगर आपके पास पाँच बच्चे हैं तो वो पांचवा भी एक आशीष है।
आशीष है। आमीन, आमीन।
आशीष के तौर से प्रभु ने हमें भेज, हाँ, उन्हें हमारे पास भेजा है। अगर आपके दस बच्चे हैं तो वो दसवां बच्चा भी।
मेरे भाई और बहनों, आ, मुझे आशा है कि आप ये बात समझ रहे हैं जो हमें सिस्टर ने बताया है कि तुम्हारा बड़ा बच्चा यानी कि पहला बच्चा होने दो या दसवां बच्चा भी होने दो, हर एक बच्चा परमेश्वर ने दी हुई आशीष है। उनको बोझ मत समझिए, आशीष समझ के आप आगे चलिए।
और हम इसलिए उन्हें बोझ समझते हैं, हम इसलिए बोझ समझते हैं उन्हें क्योंकि हम ये नहीं जानते हैं उनके साथ हम क्या करें,
जी, वेरी ट्रू,
इसीलिए तो हम बोझ करते हैं उसे। हाँ, पैसों को तो जब हमारे पास ज़्यादा पैसे होते हैं तो हम ये नहीं कहते हैं कि वो बोझ हो गए, पैसा ज़्यादा पैसा बोझ हो गया, नहीं, क्योंकि हम जानते हैं कि उन पैसों से हमको क्या करना है। उसी तरह से अगर हम ये जाने, पास्टर जी क्या हम कह, मैं सही कह रही हूँ कि नहीं,
सही कह रहे हैं आप सिस्टर, क्योंकि हम, हम सोचते हैं कि उनकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, मेरी ताकत, मेरे पास जो पैसे हैं वो काफ़ी होंगे या नहीं होंगे, वो सब टेंशन हमारे सर में लेके सोचते हैं बहुत बार कि ये बच्चे बोझ है।
ये बोझ का तब आता है, ये बोझ का जो, जो, जो सोच उस समय आता है जब हमको ये नहीं पता चलता है कि इन बच्चों के साथ हम क्या करें।
क्या?
इसीलिए अलग रीति से अगर हम देखें तो अगर हमारे पास दस बच्चे हों या पंद्रह बच्चे हों या कितने भी बच्चे हों, अगर हम ये जानें कि हर एक बच्चा, हाँ, हर एक बच्चा मेरे पास इसलिए आया है, एक, एक आशीर्वाद बनकर प्रभु ने मुझे भेजा है, और मैं अगर मैं ये जानूं कि हर बच्चे के साथ मुझे क्या करना होगा, तो वो बोझ और कभी नहीं बनेंगे।
You are very right sister.
मैं उसी काम पे लगी रह-, लग, लगी रहूंगी।
यानी कि हमें ये समझ लेना चाहिए कि हर एक बच्चा जो है वो आशीष है। उतना ही नहीं, वो बच्चे की परवरिश मुझे परमेश्वर की योजना के, अम, अनुसार करनी है और उसके लिए परमेश्वर ने वो बच्चे में जो आशीष रखे हैं उसको साथ लेके मुझे आगे निकलना है।
मैं उदाहरण देकर मैं समझा सकती हूँ। आ, मेरी बहुत इच्छा थी कि मैं मेरे बेटे को डॉक्टर बनाऊं।
जी,
मेरी इच्छा तो बहुत थी कि मैं उसे किसी भी तरह से मैं उसे डॉक्टर बनाऊं, लेकिन जब मैं उसे बायोलॉजी लेने के लिए उत्सुक किया, मैंने उन्हें उसे एनकरेज किया कि बेटा तुम बायोलॉजी ले लो, साइंस ग्रुप ले लो, ताकि तुम यू नो तुम डॉक्टर बन सकते हो। तो वो, वो, वो बैठा रहता है, वो किताब लेकर, कुछ समझ में नहीं आता है ना, नथिंग, कुछ भी समझ में नहीं आता था उसे।
जी।
और मैं सोचती कि कैसे इस बच्चे की, इतना, इतना बुद्धिमान लड़का है वो, कैसे ये उतरता नहीं है उसके दिमाग में, मैं वही सोचती थी। हाँ हाँ, जबकि ही सच एन इंटेलिजेंट चाइल्ड, इतना इंटेलिजेंट चाइल्ड है, और मैं समझा रही हूँ, और मैं हर वक्त सोचती थी कि मैं एक बहुत ही अच्छी टीचर हूँ, तो अच्छी टीचर ही में मैं उसको समझा तो सकती हूँ, लेकिन नहीं, बिल्कुल एकदम सिक्सर जैसा ऊपर चला जाता था जो कुछ भी मैं सिखाती। तब मुझे ये समझ में आया कि शायद, शायद मेरा बेटा इसलिए पैदा नहीं हुआ है कि वो डॉक्टर बने। पता नहीं प्रभु ने उसे उसमें, उसके अंदर क्या वो डाला है, क्या वो जो, वो जो टैलेंट्स या इंटरेस्ट डाले हैं,
जो, जो परमेश्वर में, परमेश्वर ने उसमें क्या इन्वेस्ट किया है, क्या बोया है,
हाँ, हाँ, उसमें, हाँ, क्या बोया है उसमें, जिसे मैं अभी मेरा काम होगा उस बोए हुए बीज को मैं बाहर निकालूं।
परवरिश करूँ।
हाँ, हाँ, तो तब मैं जाकर उसके साथ बैठी और मैं पूछी कि बच्चा ते-, तुझे क्या चाहिए, तुझे क्या बनना है, ये बताओ।
करेक्ट।
तो वैसे बातें करते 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 मैं ये समझ, मुझे ये समझ में आया कि इस लड़के को ये पसंद है,
हम्म।
और उसको उस विषय में बिठाने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं हुई मुझे। इससे हमको ये पता चलता है जब प्रभु हमारे बच्चों को भेजते हैं, वो जब भेजते हैं तो उनमें ऐसी ऐसी,
खूबियाँ, खूबियाँ, गुण जो ठस ठस के भरे होते हैं परमेश्वर के द्वारा,
हाँ, एकदम से खूबियाँ, ऐसी खूबियाँ उनमें ठूस ठूस के भर देते हैं और फिर भेजते हैं। और मेरा काम ये होता है कि प्रभु के पास बैठकर ये जानूं कि प्रभु जी आपने उसमें क्या डाला है, ताकि मैं उसको निखा-, नि-, निकालूं और उसमें मेरे बेटे को निखारूं।
उस दिशा में मेरे बच्चे को लेके जाऊँ। जैसे हम यिर्मयाह के पहले अध्याय में भी देखते हैं, जब, अ, परमेश्वर ने, अ, यिर्मयाह को बुलाया और उसे कहा कि तू मेरा नबी है, तू मेरा एक प्रॉफिट है, तुम जाके वो लोगों से बात करो। तो उस विषय में परमेश्वर उससे कहता है, अ, चौथे वचन से, प्रभु का यह संदेश मुझे मिला, उसने मुझसे यूँ कहा, जब मैंने तेरी माँ के पेट में तुझे गढ़ा।
उसके पहले से मैंने तुझे चुना है, तेरे जन्म लेने के पूर्व ही मैंने नबी कार्य के लिए तेरा अभिषेक किया है। यानी कि हम देखते हैं कि माँ के पेट में गड़े जाने के पहले से ही परमेश्वर की योजना थी यिर्मयाह के बारे में कि वो आगे जाके एक नबी बने। तो उसके लिए जो अभिषेक की आवश्यकता थी वो अभिषेक भी तभी से माँ के पेट में होने के टाइम से ही परमेश्वर ने उसमें रखा था। उसी तरह से आपके जो बच्चे हैं, आपके जो बेटे बेटियाँ हैं, उनके बारे में भी आपको सोचना ज़रूरी है। थैंक यू सिस्टर रोजी कि आपने हमें इतनी सारी महत्वपूर्ण बातें बताई है। आपने ये भी कहा था, मुझे याद है, कि किस तरह से हम परमेश्वर के साथ बच्चों के बारे में भागीदारी करते हैं। परमेश्वर के पास क्या है? उसके पास पावर है, उसके पास विजडम है, और उसके पास हमारे बच्चों में क्या गुण है उसके बारे में पूरी जानकारी है। तो वो लेके परमेश्वर आता है, हमारे साथ बच्चे हैं, वो जिम्मेदारी का हम लोग अंडरस्टैंड करके हम परमेश्वर के साथ आते हैं और भागीदारी में हम हमारे बच्चों को आगे लेके जाते हैं। मेरे भाइयों और बहनों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि आप परमेश्वर के साथ भागीदारी करें ताकि आपके बच्चों की परवरिश अच्छी तरह से हो जाए। उतना ही नहीं, आप एक आदर्श परिवार के जैसा आप आपके परिवार को बिल्ड कर सकें। आपको धन्यवाद देते हैं कि आप हमारे साथ इस प्रोग्राम में जुड़े हैं। मैं सिस्टर रोजी से विनती करता हूं कि आप हमारे दर्शकों के लिए प्रार्थना कीजिए कि हर एक का परिवार एक आदर्श परिवार जैसा बन जाए। सिस्टर
प्रार्थना करते हैं, आइए। पिता परमेश्वर, हम आपके सामने बैठे हैं प्रभु जी। हम आपसे यही विनती करते हैं प्रभु कि जिस तरह से हमने अभी सीखा है कि अगर हमें हमारे परिवारों की परवरिश अच्छी तरह से हो और एक ऐसे दैविक परिवार हो, तो ज़रूरत ये है कि हम आपके साथ भागीदारी हों प्रभु जी। हम आपके साथ चलें हमारे परिवारों की परवरिश करने के लिए। आपसे हम ज्ञान लें, आपसे आपकी शक्ति लें, मांगे, आपकी शक्ति, आपकी ज्ञान में हम चलें प्रभु जी। प्रभु जी, हम यही चाहते हैं कि हमारे बच्चों की परवरिश में, हमारे परिवारों की परवरिश में कोई कमियां न आए, और इसलिए आज से हम आपसे यही कहते हैं कि आप हमारे साथ चलिए, हमें ये बताइए, हमें ये ज्ञान दीजिए कि आपने हमारे बच्चों को क्या बनाया है, क्या आपने हमारे बच्चों के लिए कैसे कैसे सपने देखे हैं, और वही सपने हम चाहते हैं कि कि होएं हमारे जीवन में, हमारे बच्चों के जीवन में वास्तविक तौर से वो हम वही सपने हम देखें। प्रभु जी, आपने हमें बहुत आशीष की यहाँ तक, और हम जानते हैं कि आप आशीष करते ही रहेंगे हमारे, हमारे ऊपर और हमारे बच्चों के ऊपर। इसलिए हम आपको धन्यवाद करते हैं और यही कहते हैं कि आने वाले दिनों में भी आप सदा हमारे प्रभु रहे, हमारे पिता परमेश्वर ही रहे। यीशु प्रभु के नाम से हम मांगते हैं, आमीन।
आमीन। धन्यवाद सिस्टर, और मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों और बहनों, आपका भी धन्यवाद कि आप हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़े। अगले कार्यक्रम में हम हमारे घर का माहौल किस तरह से तैयार किया जा सकता है उसके बारे में, और आप खुद एक रोल मॉडल या आपके बच्चों के लिए किस तरह से आदर्श बन सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। हमारे साथ अगले हफ्ते जुड़ना न भूलिए इस प्रोग्राम में। धन्यवाद। God bless you.